Hey guys, welcome back my channel educational rkpoint. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको टॉपिक में दिख रहा होगा बीएड करें या डीएलएड करें, जाने Best option. क्या आप हैं शिक्षक बनने के लिए तैयार? जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 25 से आपका डीएलएड का फॉर्म फिल हो रहा है और बीएड का फॉर्म ही जल्दी अप्रैल में आपका आने वाला है, जो कि अप्रैल से मई तक भरा जाता है। तो आज हम आपको ये बताएंगे कि आपके लिए Best option कौन सा है। First of all BEd versus DElEd आपके लिए कौन सा बेहतर है, हम इसके बारे में जानेंगे। योग्यता, कैरियर, नंबर और टाइम। यानी कि टाइम का जो इवैल्यूएशन होता है ना, वो काफ़ी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो वो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो। चलिए आइए तो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियोज़ को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बीएड बीएड के लिए आपको योग्यता यानी कि आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो 50% चाहिए, आपको ग्रेजुएशन में मार्क्स होने चाहिए। डज not matter कि आपके फर्स्ट ईयर में कितने आए, सेकेंड ईयर में कितने आए, नहीं। अगर आपने इंजीनियरिंग किया है तो 55% मार्क्स चाहिए। चलिए मान लीजिए कि आपका मार्क्स कम है, 49.99% है, फिर भी ये 50% नहीं होता है। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आपका, आपके पास अगर ट्वेल्थ में मार्क्स अच्छे हैं, 50% है, तो आप डीएलएड कर सकते हैं। जॉब आपको किस में जल्दी मिलती है, तो आपने इसका एलिजिबिलिटी जान लिया, यानी कि योग्यता जान लिया कि आपको क्या, इसमें ट्वेल्थ पास को लेता है और उसमें ग्रेजुएशन को लेता है। आप अगर एमए भी किए हो फिर भी डीएलएड बहुत लोग करते हैं। तो अब डीएलएड करके आप वन टू फाइव के जॉब के लिए एलिजिबल होते हो और बीएड कर कर आप एट क्लास तक की जॉब के लिए एलिजिबल हो जाते हो, यानी कि योग्य हो जाते हैं। अगर आपने उसमें मास्टर्स कर लिया तो और भी अच्छी बात। अगर मास्टर्स कर लिया तो फिर आपको टेंथ प्लस आपको वैकेंसी जो आती है उसमें आपको बीएड कर कर भर्ती मिल जाती है। चलिए और मैं आपको कुछ और बात बता दूं तो इन दोनों को करने के लिए आपको टू इयर्स लगते हैं, या तो आप बीएड करो या डीएलएड करो, जो दोनों ही अपने पोस्ट पर बहुत ही अच्छे हैं। लेकिन अगर डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन करते हो तो बहुत सारे जगहों पे आपको फॉर्म भरने नहीं दिया जाता है। सीटेट में भी आप पेपर वन टू फाइव के लिए बस एलिजिबल होते हो। अगर आपने बीएड कर लिया तो आप दोनों पेपर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। लेकिन डीएलएड अगर आपका प्राइमरी स्कूल में वैकेंसी आती है तो सबसे पहले डीएलएड को ही रखा जाता है। बीएड भी अपने, लेकिन सैलरी अगर आपको अच्छा चाहिए, जहाँ पे डीएलएड में अगर आप करते हो तो आपको सैलरी ट्वेंटी प्लस मिलेगा, तो वहीं अगर आप बीएड करके जाते हो तो आपको ट्वेंटी फाइव प्लस मिल सकता है, यानी कि सैलरी में पाँच से दस हज़ार का अंतर होता है। लेकिन जॉब की बात करूं तो आपको डीएलएड में जल्दी से जॉब सुनने को ऐसा मिल जाता है, क्योंकि प्राइमरी स्कूल में वो चाहता है कि डीएलएड ही कर कर आए। बीएड में आपको ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ाई जाती हैं, आपको हाई लेवल की चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, इसलिए। और बात करूं तो दोनों में तैयारियां सेम। डीएलएड का आपका जो सिलेबस है डीएलएड का जो सिलेबस है वो आपका बीएड से थोड़ा सा ही अलग है। यहाँ भी हिंदी पूछा जाता है, इंग्लिश पूछा जाता है, टीचिंग एप्टीट्यूड, सोशल साइंस और साथ ही साथ साइंस, ठीक है। टीचिंग एप्टीट्यूड को तो आप रहने भी दो। फिर आपको मैथ्स पूछे जाते हैं, यानी कि टोटल 120 नंबर के लिए आपके एग्जाम होते हैं। आपको मिलते हैं टोटल 150 मिनट, यानी कि 2 घंटे 30 मिनट का समय। अगर बीएड की बात करूँ, सिलेबस दोनों के हैं, उसमें भी ट्वेल्थ लेवल का मैथ्स पूछा जाता है आपको, तो बीएड से थोड़ा ज़्यादा ही मुझे ऐसा लगता है कि आई थिंक मैथ्स वगैरह थोड़े टफ होते हैं। बीएड की आपको बात करूं तो यहाँ पे आपको पूछा जाता है Hindi, English, reasoning, teaching aptitude और जीके। तो ये 120 नंबर का होता है, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। पैसों की बात करूँ तो दोनों में सेम पैसे लगते हैं, दोनों में समय भी सेम खर्च होता है। तो आपको अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और सोच समझकर दोनों में से जो चीज़ें आप करना चाहते हैं कीजिए। धन्यवाद। आज के लिए आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।